स्वागत करते हैं आप सभी का अपने नए यूटूब चैनल पर जिसका नाम है विकास टॉक्स हो तो संती जल्दी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल को हिट कर लें क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार ऐसे ऐसे लोग को जो विजनस में सक्सेस्फूल हैं जो को लगातार इस चैनल पर ले आता रहूंगा और ध्यान दें आपको इंस्पायर करने का मैं 101 परसेंट प्रयास करूंगा जल्दीश जल्दीश चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल को हिट कर लें क्योंकि अगर यह भूल गया तो नेक्स्ट वीडियो आने वाले आपके अकलर आपने जो तमने पड़ा नट में बताने वाला हूं बहुत ही सिंपल और सभा नब हासा में जब कोई कंपनी किसी समान का मैनुफेक्ट्छर करती जब कोई समान को बनाती है तो तो company जो समान बनाने वाला होता ना बहुत आलसी इंसान होता, सुचता है कि मैं company का समान बना तो दिया, लेकिन मैं consumer के पास, मतलब जो अम लोग use कर रहे हैं, उसके पास मैं नहीं लेके जाने वाला, कोई आया और लेके जाया, मुझसे मतलब नहीं, मैं नहीं पहुचाने वा wholesaler, उसके बाद कौन होता है, retailer, उसके बाद, वो समान हमारे और आपके पास आ जाता है, क्या नहीं मैं आज देहीं, क्या सोचते हैं, कोई भी समान का दाम, अगर 10 रुपया हो, तो आपके पास पहुचते है, अगर उस समान का दाम 20 रुपया हो, तो भी आपने सोचा है कि इसका दाम उतना महेंगा क्यों है, कितने अस्तर से ये समान गुजर के आपके पास आया है, जैसे हम एक्जामपल ले, माले जी ये बोटल है, ठीक है, इस बोटल का दाम जो है 20 रूपया, आप अनुमा लगा सकते हैं, एक लिटर पानी के दाम 20 रूपया, अईसा क्या है भाई इसमें, आपने सोचा है कभी, ये समान जब मैनुफैक्चर होता है, माल लीजिये, हमने का, माल लीजिये, इसका दाम 10 रूपया है, ठीक है, जब इसका प्रमोशन होता है, इसका प्रमोशन होता है, जब इसका एड होता है, उसके बाद क्या होता है ये नेशनल डिस्ट्रिबूटर के पास है डिस्ट्रिबूटर के पास महुचता है उसके बाद ये होल सेलर के पास महुचता है उसके बाद कहीं आप क्या और हमारे पास पहुंचता है तो माली इसका दाम अगर 10 रूपया है और मार्केट में 20 रूप के पास जो 10 रुपया इक्स्ट्रा है ये आपस में चारो जगा बढ़ जा रहे हैं ये चार के जगा पर आड़ भी हो सकते हैं मैंने एक छोटा सा एकजामपल लेकर समझाने का आपको प्रयास किया है तो ये समान कदाम 10 रुपय था लेकिं हमको मिलना है 20 रुपया लेकिन ये मतलब आपके पास और हमारे पास भेजने के लिए बोल लही है कि हम एक ऐसा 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 बिजनस का निर्मान करेंगे जिस्ते रुख हम से जुड़ेंगे एक बहुत बड़ी चैन बनेगी एक बहुत बड़ी पिरामिट बनेगा अरे उसी की बात कर रहे हैं जोडने वाली के बात कर रहे हैं एक ऐसा पिरामिट बनेगा एक चैन बनेगा एक ऐसा बिजनस मॉडल त्यार होगा जो हमारे वही बिजनस मॉडल हमारा एड करेंगे मतलब वही लोग हमारे आड करेंगे वही लोग डिस्ट्रिबूटर रहेंगे वही लोग हमारे होलसेलर रहेंगे वही बंदों को अपना कंपनी पार्टनर बना लेती है इसी को कहा जाता है चैन बिजनस और ध्यान दे सबसे मज़दार पॉइंट अब आ रही है और इन्हीं पार्टनर को माली जी इसका में दाम बताया ना आपको 10 रुपया इसका दाम 10 रुपया और बोले एक कंपनी कि जो 10 जा रहा है इन्हीं पार्टनर में इन्हीं चैन में जितने लोग मेंबर जुड़े हुएं ये 10 रुपया उन्हीं में बाट दी जाएगी हम किसी आड करने वाले को पैसा क्यों दे हम किसी रीटेलर को पैसा क्यों दे हम किसी होल्सेलर को पैसा क्यों दे हमारी कंपनी में जो लोग काम करेंगे, वही हमारे समान का प्रचार करेंगे, वही हमारे समान का डिस्ट्रिबूटर बनेंगे, वही हमारे समान को रिटेल करेंगे, वही हमारे समान का होल्सलर बनेंगे, हम यह 10 रुपया, जो एड में दे रहे हैं, होल्सलर में दे रहे हैं, डिस्ट्रिबूटर की डेट आज की डेट में नेटों मार्केटिंग अपने दो प्रकार की हैं कौन-कौन जाना चाहेंगे बिल्कुल जाना चाहेंगे इस वीडियों बने लाश्टक आपको एक ऐसे जनकारी दूंगा जो आप दंग हो जाएंगे प्लीज आप इने बात को ध्यान सुने नेटों म अपार करती है कहती है क्या अलू मैं 10,000 रुपया लाइए 20,000 लेके जाएए ये कंपनी फ्राड होती है ये कंपनी भाग जाती है और दुनिया में 90% लोग इससे जुड़े हुए थे और उनकी कंपनी पैसा लेके भाग गई और वहीं लोग आज क्रेट में नेटवर्क मार 15,000 रुपए इस कंपनी में फउचा था ये होती है इसकाइम्सक्रिम कंपनी जो ROI पे काम करती है रिटरण आफ इन्वेस्टमेंट पे काम करती है ये कंपनी कभी भी नए ठिक तिया दियान दे सब प्रोड़क्ट्ट्टेते हैं पैसा लेती है क्या सब कंपनी सही होती है ध विसो में उसके तरह कोई समान बना न पाए, वो कमपनी जिन्दगी बर रहेगी, आप जतनी पुरानी कमपनी है, आप उचे सर्च कर सकते हैं, और दूसरी, वो कमपनी जो एक नॉर्मल प्रोड़क्ट बना रही है, और उससे बहतर प्रोड़क्ट बाहर एपलेवल है, वो भ भयान से समझना होगा, और आप जोईन में करना चाहते हो न, तो बहुत रिसर्च के बाद, आप जोईन करें, अन्यथा, अपने सीनियर्स का, जो नेटर्ट मार्केटिंग में लोग काम कर रहे हैं, उनका हेल्फ ले, इससे अच्छा बिजनस मॉडल कोई है नहीं, कम जादा से जादा गुरो, सो प्लीज, नेटर्ट मार्केटिंग कमपनी को कहना कि सही है, गलत है, उसके पहले थुदा सा रिसर्च करिए, मैं भी इसी अंद्रविस्वास में पढ़ा था कि नेटर्ट मार्केटिंग कमपनी बहुत गलत होती है, लेकिन आज की जिट में जो एक लड़का जिसका बड़ा ड्रीम है, उसको सफलता कहीं मिल सकती है, तो वो नेटर्ट मार्केटिंग कमपनी मिल सकती है, लेकिन वो कमपनी 101% सही होनी चाहिए, और ये सही हर कमपनी आपको सही निधारित करती है, लेकिन ये तैं आपको करना हुआ कि आपको जाना कहा है शो ये मेरी वीडियो कैसी लगी नेट्वर्ण मार्केटिंग पर आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक भी करें और अपना राय कमेंड बॉक्स में जरूर दें अच्छा लगा तो शेयर करना ना भोलें फिर से दुबारा गता हूं